आज हम आपको दिखाएंगे कि मादा बिच्छू अपने बच्चों को जन्मा कैसे देती है और बच्चों को जन्मा देने के बाद मादा बिच्छू तुरंद ही मर जाती है लेकिन क्यों और साथ ही जन्मा लेने के बाद बच्चे अपनी मा को क्यों खा जाते है बिच्छू से जुड़ी एसी बहुत सारी बाते आज हम आपको बताएंगे जो सायद आप नहीं जानते होंगे इसलिए वीडियो को अंत तक जरूर देखे और साथ ही आप चैनल पे नहीं है तो वीडियो को लाइक और चैनल को सबस्क्रेब जरूर कर ले ताकि हमारे वीडियो आप सबसे पहले देख सके तो चलिए दोस्तों मैं हूँ आपका दोस्त अंकेट और वीडियो सुरू करते है बिच्चू का जन्म मादा बिच्चू के योनी मरक से नहीं बलकि उनके पेट से होता है बिच्चू एक बार में 30 से 40 बच्चो को जन्म देती है जिसके करन उनका पेट फट जाता है और वहीं से बच्चो का जन्म होता है और मादा बिच्चू का वो आखरी समय होता है मादा बिच्चू एक मात्र ऐसा जीव है जो अपने बच्चो को पेदा करने के बाद तुरंद ही मर जाती है मादा बिच्चू अपने जिवन कल में सिर्फ एक बार ही मा बन सकती है और जन्म देने के बाद उनको मरना ही पड़ता है क्योंकि एक साथ बहुत सारे बच्चों को पेदा करने कारण उनका जो पेट होता है वो फट जाता है और उसी कारण से बच्चों को जन्म देने के बाद मादा बीचु की मौत हो जाती है और बहुत कम लोग जानते हैं कि बीचु एकमात्र ऐसा जीव है जो जन्म लेते ही अपनी मा को खो देते हैं और साथ साथ अपनी मा को खा भी जाते हैं जब तक वह अपनी मा को पुरी तरव से खा नहीं लेता है तब तक वह अपनी मा के उपर से नहीं अटता है केहने का मतलब यह है कि बीचु अपनी मा को खाकर ही बड़ा होता है और बड़ा होने के बाद जब वह सरीर के सारे मास को खा जाता है तो वह दूसरी जगह जला जाता है कुछ लोगों का मानना यह भी है कि बीचु जब बड़ा हो जाता है तो बिना खाये एक साल तक जिन्दा रहे सकता है और बिना सांस लिये एक दिन तब और यह सच है कि दुनिया के सबसे खतरनक बिच्चों का जहर भी काफी महेंगा मिलता है एक रिपोर्ट्स की माने तो करिब साड़े तिन लिटर बिच्चों के जहर की किमत ठाई अरप से बेज्यादा होती है अगर हम इसे कम मात्रा में समझ कर देगे तो एक बुन्द की किमत करिब 11,000 रुपिय तक आएगी नर्ब बिच्चों के जिवन कल का अब तक सही पेमना कोशित नहीं हुआ है फिर भी कुछ रिपोर्ट्स अनुसार बिच्चों की अलग-अलग प्रजातियों की उम्र 6 साल से लेकर 25 साल तक आके गई है क्या आप जानते हैं बिच्चों को प्रुथवी का सबसे प्राचिन जीव माना जाता है एक अनुमान के अनुसार बिच्चों प्रुथवी पर लपक 400 मिलियन साल पेले से आ रहे है यानि जब प्रुथवी पर डाइनोसर थे तब भी बिच्चों का वास हुआ करता था कुछ सोध करताओं के मुताबित बिच्चों में पाये जाने वाले रसायन क्लोरो टोक्सिन को अगर ट्यूमर वाले जगव पर लगाये जाए तो इससे स्वस्थ और केंसर ग्रस्थ कोसिकाओं की पेचान आसानी से की जा सकती है साथ में केंसर जैसे रोगों के इलज में लावकरी विवाया गया है बिच्चू एक मात्र ऐसा जीव है जो दुनिया में न्यूजीलेंड को छोड़कर सभी जगव पर पाये जाते है उनके सरीर में एक भी हड़ी नहीं होती है बिच्चू लगबग 20 किलोमीटर प्रती घंटे की रप्तार से तोड़ सकते है एक स्वस्त बिच्चू का आकर 2-3 इंच तक हो सकता है और उसका वज़न 10-100 ग्राम के बिच्च होता है और वया कभी भी जूंड या परिवर बना कर नहीं रहते हैं हमेशा अपना जीवन अकेले ही व्यतित करते हैं और क्या आप जानते हैं बिच्चू की 80% प्रजातिया इंसानों के लिया हानिकारक नहीं है लेकिन बिच्चू के डंक लगने पर डॉक्टरी इलज करना बेहत जरूरी होता है अगर उनके उपर शरब डाल दी जाए तो यह पागल हो जाता है पागल हो जाने के बाद यह अपने आपको ही काटने लगता है एवं इदर उदर तोड़ने लगता है अब यह सच है या जूट यह तो हम नहीं बता सकते लेकिन बिच्चूों के बारे में लोगों द्वारा बहुत सी मानियताय भी मानी जाती है जैसे कि इनका सपने में दीखना जीवन के लिए खतरनाक मना जाता है यदि घर में बिच्चू कतार बना कर बाहर जाते हुए दिखाई दे तो समझा जाता है कि घर में लक्स्मी चाने वाली है और पिला भी चुगर में निकले तो समझा जाता है कि कर्मे लक्षमी का आगमन होने वाला है तो दोस्तों आज का वीडियो बस इतना ही और आपको हमारा यह वीडियो कैसा लगा यह हमें कमेंट करके जरूर बताए और बहुत मेहनत लगती है एसे वीडियो बनाने में इसलिए अगर आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक जरूर कर देना और एसे ही वीडियो देखने के लिए हमारी चैनल धर रास्यमे रेडियो को सब्सक्राइब जरूर कर दे तो चलिए दोस्तों फिर मिलते है एक एसे ही वीडियो के साथ तब तक के लिए नमस्कार जैहिंद